हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। साथियों एक नए वीडियो और एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि BIHAR JUDICIARY से रिलेटेड है। जी हाँ साथियों, BIHAR JUDICIARY का एग्जामिनेशन बहुत ही जल्द कंडक्ट होने वाला है। उसी को ध्यान में रखते हुए आप लोगों की भारी डिमांड को फुलफिल करते हुए मैं निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का पार्ट सेकंड आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। पार्ट फर्स्ट मैंने ऑलरेडी अपने इसी यूट्यूब चैनल पर डील कर रखा है और आज जो मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ साथियों ये पार्ट सेकेंड है, तो आप पार्ट फर्स्ट जरूर देख लीजिएगा और पार्ट सेकंड यहाँ पर देखिए। जो हम बात करेंगे निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 का जो एक्ट है, इसी के क्वेश्चंस के बारे में हम यहाँ पे एनालिसिस करते हुए चलेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम ये क्या कहते हैं BIHAR JUDICIARY के लिए रेलिवेंट होंगे। साथ ही यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन के रूप में 61 नंबर का क्वेश्चन पूछ रहा है, कह रहा है परिदान हो सकता है। तो परिदान का मतलब क्या हो सकता है, किसी को हम दे सकते हैं तो क्या दे सकते हैं, आन्वयिक देख सकते हैं और वास्तविक दे सकते हैं। ये दो प्रकार का हम परिदान कर सकते हैं। और ये किसके अंतर्गत हमको परिदान देखने के लिए मिल रहा है, तो जब हम निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की हम बात करते हैं तो यहाँ पे हम दो चीज़ों का परिदान कर सकते हैं। परिदान किस चीज़ का किया जा सकता है साथियों, तो चेक का किया जा सकता है, बैंक ड्राफ्ट का किया जा सकता है, बैंक, अ, रिकॉन्सिलिएशन स्टेटमेंट का किया जा सकता है। तो इन सभी चीज़ों का हम क्या कर सकते हैं, इन सबों का परिदान हम लोग ट्रांसफर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिफल के अभाव में, प्रतिफल के अभाव या निष्फलता की दशा में जो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट है संदाय से संबंधित दायित्व है, तो ये किस चीज़ से संदाय करता है, तो उत्पन्न नहीं कर सकता। ये किसी भी प्रकार का कोई भी संदाय ये क्या कर सकता है, उत्पन्न नहीं कर सकता। इसका करेक्ट आंसर यही मार्क किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, कर रहे हैं निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का पृष्ठांकन दायित्व रहित या शब्द जोड़कर अपना नाम हस्ताक्षरित करता है, इस पृष्ठांकन के आधार पर वह क्या माना जाएगा, तो ये माना जाएगा कोई दायित्व उपगत नहीं करता है, किसी भी प्रकार का वहां पे कोई भी लायबिलिटी अराइजेस नहीं होती है। ये इसी की बात कर रहा है अगर हम निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के अंतर्गत अगर फॉल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 64 में कह रहा है कि निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के अंतर्गत वचन पत्र को न्यूनतम कितने दिनों के लिए जारी किया जा सकता है, तो साथियों इसको कितने दिनों के लिए जारी किया जा सकता है, तो निर्धारित समय सीमा तय नहीं है। जो हम यहाँ पे किस चीज़ की बात करते हैं, जो वचन पत्र है, वचन पत्र का कोई भी निर्धारित समय सीमा नहीं है। और आप यहाँ पे एनालिसिस करिए कि छत्तीसगढ़ जुडिशरी 2014 के एग्जामिनेशन का ये क्वेश्चन भी रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, मृतक द्वारा पृष्ठांकित लिखत को विधिक प्रतिनिधित्व पराक्रमित नहीं कर सकता है, तो कब नहीं कर सकता है, किन केसों में नहीं कर सकता है, केवल वो परिदान कर सकता है लेकिन वहां पे कुछ पराक्रमित वो चीज नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, उपास्थापन, उपास्थापन कब किया जाना चाहिए, तो साथियों उपास्थापन कब किया जाना चाहिए, तो कारोबार के समय, जब हम कारोबार कोई करते हैं तो उसी कारोबार के समय हमें उपास्थापन भी किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67 में कह रहा है कि प्रतिग्रहण के लिए उपस्थापन कौन कर सकता है, तो कौन कर सकता है साथियों, तो प्रतिग्रहण के लिए जो प्रतिग्रहण की मांग करने के लिए हकदार है वही प्रतिग्रहण का उपस्थापन भी कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को एनालिसिस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट किसकी बात कर रहा है? निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 के अनुसार विनिमय पत्र है। तो साथियों विनिमय पत्र क्या होता है? भुगतान हेतु निशर्त आदेश होता है। भुगतान करने के लिए बिना शर्त का ये क्या होता है? एक प्रकार का आदेश होता है। ये पूछा किस एग्जामिनेशन में गया? ये छत्तीसगढ़ 2020 के एग्जामिनेशन में आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 69 में कह रहा है संदाय के लिए उपस्थापना किया जाना चाहिए। किस चीज़ का उपस्थापना किया जाना चाहिए? कारोबार के प्रायिक समय के दौरान इसकी उपस्थापना की जानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर 70 में कह रहा है यदि एक नाबालिग, एक नाबालिग बच्चे के द्वारा या नाबालिग किसी के द्वारा जो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट बनाता है, ड्रॉवर करता है, पृष्ठांकित करता है, प्रदान करता है या सदैव करता है या स, या सौदा करता है, तो ऐसा लिखत बाध्यकारी होगा। तो किसके ऊपर इस प्रकार का लिखत बाध्यकारी होगा? तो नाबालिग को छोड़कर विलेख के सभी पक्षकार्य के ऊपर इस प्रकार की सारी चीज़ों को लागू किया जाएगा, बाकी नाबालिग के ऊपर नहीं होगा। और आप देख सकते हैं बिहार एपीओ 2014 का ये क्वेश्चन भी आपका रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, कर निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है। यहाँ पे पूछ रहा है कि यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिए हैं और इसी ऑप्शंस में से पूछ रहा है कि कौन सा विकल्प ऐसा है जो कि ये विकल्प सही नहीं माना जा रहा है। कह रहा है इस विनिमय पत्र पर भुगतान के लिए उपस्थित करने से उपस्थित करने से पहले स्वीकृति के लिए उपस्थिति किया जा सकता है। किस किस के लिए? तो स्वीकृति के लिए किसी को उपस्थित किया जा सकता है। स्वीकृति के लिए उपस्थापन केवल तभी आवश्यक है जब, कब किया जा सकता है साथियों? कह रहा है आगे जब, जब किस कंडीशन में कर सकता है। यहाँ पे चार कंडीशंस आपको दिया है, लेकिन जो करेक्ट आंसर आपका मार्क होगा वो डी वाला होगा। पत्र को स्वीकृति के लिए उपस्थापित करने के, करने में लेखी वाल एवं ऊपर वाल अदाकर्ता दोनों का समूह हित होना चाहिए। मीन्स का दोनों का यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक प्रकार से सामूहिक हित होना चाहिए, उसी के बारे में बता रहा है। और ये बिहार जे 2016 का ये क्वेश्चन भी आपका रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, मांग पर दे पराक्रम लिखत, मीन्स की जो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की संदाय के लिए धारक उन्हें प्राप्त करने के पश्चात उपस्थित उपस्थापित कर दिया जाना चाहिए। तो ये कब कर दिया जाना चाहिए? युक्ति युक्त समय के अंदर, मीन्स कि एक रीजनेबल टाइम होता है और उसी रीजनेबल टाइम के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आपको कर कर दे देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है ब्याज की गणना की जाएगी। अब ब्याज की गणना कितने तारीख से की जाएगी? जो दर लिखत पर विनिर्दिष्ट की गई है उसी दर से, उसी डेट से हम क्या करेंगे और उसी दर से, उसी रेट से हम क्या करेंगे, ब्याज की गणना करेंगे, जो ब्याज का रेट वहां पे लिखा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है जब ब्याज की कोई दर विनिर्दिष्ट नहीं है, अगर ब्याज लेना है और ब्याज का कोई भी रेट वहां पे मेंशन नहीं किया गया है तो विनिमय पत्र के अंतर्गत सैधव रकम पर ब्याज की गणना की जाएगी। और ये क्या होगा, तो ये ब्याज की जो रकम की गणना होगी तो 18% वार्षिक दर पर इस ब्याज की गणना की जाएगी। और आप देख सकते हैं एम पी एच जे एस दो 2019 के एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन हेल्ड भी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, कर रहा है निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के रचयिता, मीन्स कि जो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट बना रहा है प्रतिग्रहित या पृष्ठांकित का अपने अपने दायित्व से उन्मोचन हो जाता है। तो कैसे हो जा सकता है साथियों? तो उपरोक्त सभी के द्वारा, मीन्स की नियुक्ति के द्वारा भी, संदाय के द्वारा भी और रद्दकरण के द्वारा भी, इन सभी तरीकों से क्या किया जा सकता है, इन, अ, पृष्ठांकन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर 76 में, 76 में करा भारत में चेक प्रस्तुत करने की अवधि मानी जाती है। तो चेक प्रस्तुत करने की अवधि क्या मानी जाती है साथियों? तो 30 दिन यहाँ पे चेक प्रस्तुत करने की अवधि मानी जाती है अगर हम भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है त्वरित परिवर्तन है, तो त्वरित परिवर्तन किस चीज़ का है? तो उपरोक्त सभी का। धनराशि में परिवर्तन की बात कर रहा है, तारीख में परिवर्तन की बात कर रहा है, पक्षकारों में परिवर्तन की बात कर रहा है, उपरोक्त सभी परिवर्तन के बारे में यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल रहा है। क्वेश्चन नंबर 78 की हम बात करते हैं, कर रहा है प्रतिग्रहीता आबद्ध है यदि पृष्ठांकन, जो पृष्ठांकन होता है तो इसका करेक्ट आंसर बी होगा, कूट रचित होता है। ये क्या होता है? ये काउंटरफीटेड होता है। और हम काउंटरफीटेड को कहाँ पढ़ते हैं? तो इंडियन पिनल कोड के अंतर्गत काउंटरफीट को भी हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 79 में। जब हम क्वेश्चन नंबर 79 को यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं, कह रहा है जब प्रतिग्रहीता उसका धारक बन जाता है तो ऐसी दशा में लिखत के पूर्विक पक्षकारों के समस्त अधिकार क्या हो जाते हैं? समाप्त हो जाते हैं। जो उसके पहले के अधिकार रहते हैं वो सभी के सभी अधिकार क्या हो जाएंगे? यहाँ से समाप्त हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है अनादर की सूचना कब अनावश्यक होती जाती है। जो अनादर हम लोग कर देते हैं, जिसको डिसऑनर कर दिया जाता है, वो कब आवश्यक अनावश्यक हो जाता है? तो साथियों उपरोक्त सभी दशाओं में पहला दशा कर रहा है जब कोई वचन पत्र निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं हो तब ये अनावश्यक हो जाता है। सेकंड कर रहा है ऐसी, जब ऐसी सूचना न देने से कोई नुकसान नहीं होता है तब उसको अनादर किया जा सकता है। नेक्स्ट कर रहा है जब सूचना पाने का हकदार व्यक्ति ऐसी सूचना से अभिमुक्ति दे देता है तब उसको क्या किया जा सकता है? अनादर की सूचना अनावश्यक यहाँ पे हो जाती है। उपरोक्त सभी दशाओं में जितने हमें कंडीशंस बताए गए हैं इन सभी कंडीशंस में आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है प्रसाक्ष्य की अंतर्वस्तु है, तो प्रसाक्ष्य की अंतर्वस्तु क्या है साथियों? तो यहाँ पे भी उपरोक्त सभी को मार्क किया गया। पहला कह रहा है कि पक्षकारों के नाम और अनादर के कारण का स्पष्ट उल्लेख किया जाना चाहिए। आखिर में बताना चाहिए कि आपको किस प्रकार से आपने यहाँ पे इसको अनादर किया है। सेकंड कह रहा है अनादर के समय और स्थान को अंकित किया जाना चाहिए। जो अनादर का समय होता है जब हम उसको डिसऑनर करते हैं और उसमें अंकित समय का भी ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट कह रहा है उस पर उस पर नोटिस पब्लिक के हस्ताक्षर और उसकी मुद्रा अंकित की जानी चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को यहाँ पे क्या करना चाहिए, इन सभी चीज़ों को यहाँ पे बताते हुए चलना चाहिए जिससे कि एक मैनर्ड में आपको समझ में आए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, सूचना देने में सम-, सम्मिलित नहीं किया जाएगा। अब सूचना देने के अंतर्गत किस चीज़ को सम्मिलित नहीं किया जाएगा? तो कह रहा है लोक अवकाश के दिनों को सूचना देने के अंतर्गत यहाँ पे सम्मिलित नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, विदेशी विनिमय पत्र, पत्र का प्रसाक्ष्य शामिल होगा। तो ये कहाँ पे शामिल होगा साथियों? उस स्थान की विधि से जहाँ वे लिखे गए हैं वहीं पे इसको क्या किया जाएगा, वहीं पे इसको शामिल किया जाएगा। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 84 में, क्वेश्चन नंबर 84 में दोस्तों कह रहा है कि किन दशाओं में एक ही स्थान में सूचना को युक्त युक्त समय के अंदर भेज दिया जाना, भेज दिया गया माना जाएगा। तो कब ये माना जाएगा? उपरोक्त दोनों दशाओं में। पहला कह रहा है जहां पक्षकार एक ही स्थान में कारोबार करता हो, और बी वाला कह रहा है जहां पक्षकार विभिन्न स्थानों में कारोबार करता हो। तो इन दोनों दशाओं में ही हमको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चेक को क्रॉस करने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? उसे सुरक्षित बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ये हमारे पास एक चेक होता है, चेक के ऊपर हम ऐसे क्रॉस कर देते हैं। इससे क्या होता है, इससे सुरक्षा उसकी मेंटेन रहती है कि ये सिर्फ क्रॉस चेक है, सिर्फ जिसको, जिसके नाम से, जिसके फेवर में मैंने बनाया है उसी तक ये जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, मुख्यतः चेक के प्रकार होते हैं। चेक के कौन प्रकार होते हैं? एक क्रॉस चेक होता है और एक बेयरर चेक के नाम से, जिसको वाहक चेक भी कहिए या बेयरर चेक भी कहिए, इन्हीं प्रकार के दो प्रकार के चेक होते हैं। नेक्स्ट कर रहा है चेक को क्रॉस कर सकता है, तो कौन कर सकता है साथियों? उपरोक्त में से कोई नहीं क्रॉस कर सकता है। उपरोक्त में से उसे लिखने वाला भी नहीं क्रॉस कर सकता है, उसे पाने वाला भी क्रॉस नहीं कर सकता है। तो इसी प्रकार के आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएंगे, एज यूजुअली क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनते भी नहीं हैं। आप देख रहे होंगे कि किंचित ही दो चार क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन से यहाँ से मिलेंगे, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक नहीं होता है जहाँ से आपको भर के 10 क्वेश्चन 15 क्वेश्चन देखने के लिए नहीं मिलेंगे। देखिए नेक्स्ट करा है, संदाय के स्थान को विधि अनादर को शासित करती है। अब क्या करती है? यह कथन है, किस प्रकार का कथन है? इनमें से कोई नहीं है, इनमें से न सत्य कथन है न असत्य कथन है, कुछ दशाओं में अस्वीकार, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं यदि विदेश में लिखत या प्रतिगृहित जो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट लिखा गया है भारतीय विधि के अनुसार है तो उसको क्या माना जाएगा? उसको विधिमान्य होगा। अगर भारतीय विधि के अनुसार अगर उसको रिटर्न किया गया होगा तो उसको यहाँ पे विधिमान्य एज अ लॉफुल के तौर पे उसको हम लोग ट्रीट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करा, यदि कोई विनिमय पत्र एक स्थान पर एक स्थान पर रचा रचा या लिखा जाता है और उसका संदाय दूसरे स्थान पर होना है और तीसरे स्थान पर जमा कर दिया जाता है तो वो वाद संस्थित किया जा सकता है। तो कहाँ पे संस्थित किया जा सकता है? उपरोक्त तीनों स्थान में से कहाँ पर भी, जहाँ रचा गया हो, जहाँ संदाय हुआ हो, जहाँ पर जमा कर दिया गया हो, उपरोक्त में से किसी भी स्थान पर ये सारी काम को किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को ऑब्जर्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि विदेशी विनिमय पत्रों को दो या तीन संवर्गों में लिखे जाएं, लिखे जाने का मुख्यतः कारण है विनियमन पत्र को। क्या कारण है यहाँ पे साथियों? तो यहाँ पे बी वाला इसका कारण बताया जा रहा है। मार्ग में नष्ट हो जाने से, हो जाने या खो जाने से, खो जाने से होने वाली असुविधा का निवारण करना होता है। अगर मार्ग में हम जा रहे हैं, कहीं खो गया, कहीं नष्ट हो गया, पानी गिर गया, उससे खराब हो गया, तो उससे असुविधा का निवारण के लिए ये बातें आपको बताई जा रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 92 में। क्वेश्चन नंबर 92 में कह रहा है दोस्तों कि क निम्नलिखित शब्दों में से किसकी बात कर रहा है? कौन निम्नलिखित शब्दों वाली लिखितों पर हस्ताक्षर करता है, ऐसा लिखत बताइए जो वचन पत्र नहीं कहा जा सकता है। तो कौन सा ऐसा वचन पत्र है जो वचन पत्र नहीं कहा जा सकता है? तो साथियों इसका करेक्ट आंसर डी मार्क किया जाएगा। गौ के साथ अपने विवाह के सात दिन पश्चात मैं ख को पाँच सौ रुपये संदत्त करने का वचन देता हूँ, और ये एम पी जे दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन भी रहा है। तो इस प्रकार का संदत्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक वचन पत्र में निहित एक निश्चित राशि का भुगतान करने का उपक्रम क्या हो सकता है? तो यहाँ पे बिना शर्त के आप क्या कर सकते हैं, भुगतान कर सकते हैं। और आप देख लीजिए ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन दो हज़ार सत्रह के एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आपसे रेज भी किया गया था। तो जो क्वेश्चन किसी किसी एग्जामिनेशन में पूछा गया आप उस क्वेश्चन पे ज़्यादा विशेष फोकस करिएगा, क्योंकि वो पूछा गया ही क्वेश्चन एग्जामिनेशन में रिपीट करता है। नेक्स्ट कर रहा है, यदि समर्थक अपने नाम का हस्ताक्षर करता है और एक विशेष व्यक्ति को लिखत इंस्ट्रूमेंट लिखत इंस्ट्रूमेंट में उल्लेख की गई विधि के अनुसार राशि भुगतान करने के लिए दिशा निर्देश जारी करता है, तो इस प्रकार की पुष्टि को कहा जा सकता है। क्या कहा जा सकता है? तो इस प्रकार की पुष्टि को पूर्ण पुष्टि के रूप में हम लोग कह सकते हैं। और ये छत्तीसगढ़ जुडिशरी 2015 के एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, एक प्रतिज्ञा पत्र किसकी बात कर रहा है? एक प्रतिज्ञा पत्र जो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट नहीं है। अब ये क्या कर रहा है? अस्वीकृत की सूचना आवश्यक नहीं होगी। यहाँ पे जो अस्वीकृत की सूचना होती है, इस प्रकार की सूचना यहाँ पे कोई भी आवश्यक नहीं होती है। और ये छत्तीसगढ़ जुडिशरी 2015 का ये क्वेश्चन भी आपका रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कारण चेक का अनादरणीय नहीं माना जाता है? तो कौन सा कारण नहीं माना जाता है? किसी तारीख विशेष को चेक की बैंक में प्रस्तुत करने का निर्देश देना इसको आवश्यक नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में 97 नंबर का क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि यदि वह रकम जो लिखत में लिखी गई है वह अंकों और शब्दों से शब्दों में भिन्न लिए हुए हैं भिन्न लिए हुए हैं तब वह राशि जो हो सकता है क्या हो सकता है, शब्दों में लिखी गई अदा की जाएगी। जो शब्दों में हम लिखते हैं उसी शब्दों के अंतर्गत उसको क्या की जाएगी, उसको उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पे पेबल किया जाएगा। और ये एमपी एमपी एग्जामिनेशन के अंतर्गत ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट अधिनियम आधारित है, तो ये किसके ऊपर आधारित है? ये जो एक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं एनआई एक्ट, ये किसके ऊपर आधारित है? तो साथियों ये जो एक्ट हमारा आधारित है ये वचन पत्र के ऊपर लागू होता है, विनिमय पत्र के ऊपर लागू होता है, चेक से संबंधित कॉमन लॉ के नियमों के ऊपर क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमारे निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट लागू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, कर रहा है ऐसी लेखबद्ध लिखत जिसके जिसमें एक निश्चित व्यक्ति को या उसके आदेशानुसार या उस लिखत के वाहक को धन की निश्चित राशि संदत्त करने का उसके रचयिता द्वारा हस्ताक्षरित शर्त रहित वचन है, तो इसको क्या कहा जाएगा साथियों? तो इसको हम लोग वचन पत्र के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं दोस्तों? तो इसी को हम लोग वचन पत्र के नाम से जानते हैं। ठीक, यही इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है ऐसी लेखबद्ध रचयिता ऐसी लेखबद्ध ऐसी लेखबद्ध रचयिता जिसके द्वारा हस्ताक्षरी हस्ताक्षरित सहित हस्ताक्षरित शर्त रहित आदेश हो कि वह एक निश्चित व्यक्ति को या उसके आदेशानुसार या उस लिखत के वाहक को ही धन की एक अभिनिश्चित धन की एक निश्चित राशि संदत्त करे, तो इसको क्या कहते हैं? तो साथियों इसको विनिमय पत्र के नाम से हम लोग जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यक्ति निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट विलेख को मूल्य देकर सद्भावना से सद्भावना से प्राप्त करता है, वो कहा जाएगा, उसको क्या कहा जाएगा? उसको समयक अनुक्रमक धारक कहा जाएगा। और ये बिहार जे 2011 का आपके एग्जामिनेशन के लिए क्वेश्चन भी रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, ड्राफ्ट के उदाहरण है। जो ड्राफ्ट हम लोग देखते हैं ये ड्राफ्ट किस चीज़ का उदाहरण है? तो साथियों ये जो ड्राफ्ट हम लोग डीडी बनवाते हैं ये एक विनिमय पत्र का उदाहरण होता है और ये बिहार जे 2013 का क्वेश्चन भी रहा है। इस क्वेश्चन को आप डेफिनेटली तैयार करिएगा। यहाँ पे कर रहा है निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट निम्न में से निम्न में से पराक्रम लिखत नहीं है, तो किसका नहीं है? तो बंद पत्र का ये पराक्रम लिखत के अंतर्गत नहीं शामिल होता है। नेक्स्ट कह रहा है एक व्यक्ति जो पराक्रम जो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट विलेख को मूल्य के बदले प्राप्त करता है क्या कहलाता है साथियों? तो समयक अनुक्रमक धारक के रूप में इसको हम लोग मानते हैं और ये बिहार जे 2013 के एग्जामिनेशन में पूछा भी गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता है, कौन सा पराक्रम लिखत नहीं है, मीन्स कि कौन सा यहाँ पे निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट नहीं है, तो बंद पत्र जो होता है साथियों ये निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के अंतर्गत कंसीडर नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट अधिनियम तीन विशिष्ट विलेखों का उल्लेख करता है, जैसे जैसे चेक का, विनिमय पत्र का और तथा किस चीज़ का और करता है, प्रोमिसरी नोट के बारे में हम बात करते हैं और उसी प्रोमिसरी नोट्स के यहाँ पे क्वेश्चन बनाया और बिहार जे 2011 का यहाँ पे क्वेश्चन भी ये रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, कह रहा है निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 की धारा 23 के अंतर्गत 31 अगस्त 2018, 2018 तारीख का एक वचन पत्र ऐसे रचित है कि वह उस तारीख से तीन माह के पश्चात देय है, उक्त तिथि डॉट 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 को परिपक्व हो जाएगा। तो किस डेट को परिपक्व हो जाएगा? तो 3 दिसंबर 2018 को परिपक्व हो जाएगा। यहाँ पे एक आपको केस बना करके दे दिया गया है, उसी केस के अकॉर्डिंग आपको ये केस दिया गया है, क्वेश्चन दिया गया और ये एमपीजे 2019 के एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की किस धारा में सार्वजनिक अवकाश का स्पष्टीकरण दिया जाता है? तो कहाँ पर दिया जाता है साथियों? तो धारा 25 के अंतर्गत दिया जाता है और छत्तीसगढ़ जुडिशरी 2014 के एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आपसे रेज भी किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, कह रहा है निजामुद्दीन बनाम जुगल किशोर का मामला राजस्थान 207, 207 के मामले में किस निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में लिखा माना जाएगा? तो साथियों ये हुंडी को लेकर के ये निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं 110 में निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट अधिनियम की धारा 26 के प्रावधानों के अनुसार, अब धारा 26 का प्रावधान क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर सी होगा, स्वयं को छोड़कर सभी पक्षों को बाध्य करते हुए नाबालिग लिखित इंस्ट्रूमेंट का आहरण कर सकता है। क्या कर सकता है? तो सभी चीज़ों का आहरण कर सकता है। और आप देख सकते हैं ये छत्तीसगढ़ जे 2015 पंद्रह के एग्जामिनेशन में क्वेश्चन रेज भी हुआ है। कह रहा है पृष्ठांकन के संबंध में कौन सी बात सही है? तो पृष्ठांकन के संबंध में कौन सी बात सही है? तो कह रहा है रचयिता या धारक द्वारा अथवा उसकी ओर से प्राधिकृत किसी व्यक्ति द्वारा हस्ताक्षरित किया जाना यहाँ पे क्या माना जाएगा? यहाँ पे ओरिजिनली माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है दोस्तों कि पृष्ठांकन द्वारा केवल आप नाम हस्ताक्षरित करता है, केवल अपना नाम हस्ताक्षरित करता है, क्या कहलाएगा साथियों? तो निरंकर, इसको निरंक पृष्ठांकन के नाम से हम लोग जानते हैं। नेक्स्ट कर रहा है ऐसा लिखत जिसका अर्थ वचन पत्र या विनिमय पत्र दोनों लाया, दोनों लगाया जा सकता है, इसको क्या कहा जा सकता है? इसको संदिग्धार्थी लिखत के अंतर्गत इसको फॉल किया जाएगा और ये कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, कह रहा है चेक क्या होता है? अब चेक क्या होता है? सदा मांग पर दे होता है। हमेशा जब जब हम कोई हमसे डिमांड करता है तो पेबल ऑन डिमांड होता है। जो हमारा चेक होता है हमसे, जैसे कि हम रजिस्ट्रेशन कराने जाते हैं बार काउंसिल ऑफ उत्तर प्रदेश में या बार काउंसिल ऑफ कहीं पे भी किसी के बार काउंसिल का मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, वहाँ पे हमसे मांगा जाता है कि इतने पैसे का आप क्या करिए, चेक बनवा करके हमको डीडी बनवा करके दीजिए। तो वही जो मांगा जाता है, जिसके फेवर में ये मांगा जाता है, उसी के फेवर में क्या किया जाता है, हम डीडी को बनवाते हैं। और यहाँ पे किस चीज़ की बात कर रहा है, चेक की बात कर रहा है, तो ये भी फेवर में ही किसी के ना किसी के फेवर में ही दिया जाता है। नेक्स्ट कर रहा है वचन पत्र या विनिमय पत्र की परिपक्वता उस तारीख को होती है, किस तारीख को होती है, जिसको वह शोध्य हो जाता है, इसी तारीख से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, जब कोई वचन पत्र सार्वजनिक अवकाश के लिए परिपक्व हो, परिपक्व होता है तब उसे शोध्य समझा जाएगा। कब समझा जाएगा? उसके निकटतम, उसके निकटतम पूर्व कारोबार वाले दिन के अंतर्गत ही उसको शोध्य समझा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सार्वजनिक अवकाश के दिन से अभिप्राय है, तो इससे क्या अभिप्राय है साथियों? तो इससे अभिप्राय है ऑप्शन नंबर डी, रविवार का दिन और ऐसा दिन जिसे केंद्र सरकार शासकीय राज्य पत्र में अधिसूचना द्वारा कर, कर सार्वजनिक अवकाश द्वारा घोषित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 118 में कह रहा है वचन पत्र आदि की रचना करने के लिए कौन सी शर्त आवश्यक नहीं है? तो साथियों कौन सी शर्त आवश्यक नहीं है? आर्थिक दृष्टि से संपन्न होना चाहिए। ये किस चीज़ से होना चाहिए? तो आर्थिक दृष्टि से संपन्न होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 119 में कह रहा है किसी वचन पत्र, किसी वचन पत्र, विनिमय पत्र या चेक पर हस्ताक्षर करने वाले अभिकर्ता, अभिकर्ता कब उसके लिए व्यक्तिगत रूप से दायी होंगे? तो कब होंगे साथियों? तो इसका करेक्ट आंसर ए होगा, जब वह यह नहीं बताता कि वह अभिकर्ता की हैसियत से हस्ताक्षर कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 120 में क्या कर रहा है? कर रहा है वापसी के मामले में अदाकर्ता को मुआवजा प्रदान, प्रदान करने के लिए आदेश का दायित्व तो मुख्य रूप से किसके तहत प्रदान किया जाता है? तो धारा 30 के अंतर्गत किया जा सकता है और ए आई बी ई एग्जामिनेशन दो हज़ार सात सत्रह का ये क्वेश्चन भी रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, विनिमय पत्र या चेक के लेखा वाली या ऊपर वाली के दायित्व का उल्लेख कीजिए, और इसका क्या करेक्ट आंसर होगा? धारा 30 व धारा 31 में ये बातें आपको देखने के लिए मिलता है। 122 नंबर का क्वेश्चन देखिए, प्रत्येक प्रतिज्ञा पत्र या विनिमय, विनिमय बिल जो मांग पर निरीक्षण, निरीक्षण पर या प्रस्तुत, प्रस्तुतिकरण पर भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं किया जाता है, उस दिन भुगतान के लिए प्रस्तुत किया गया है, उससे डॉट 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 दिन के बाद परिपक्व होगा, तो इसको क्या माना जाएगा? तो उसको ये माना जाएगा तीन रे, यहाँ पे, अ, अ, तीसरे, अ, यहाँ पे पांचवें लिखा है, पंद्रहवें लिखा है, तीन, तीनवें, तीनवें दिन परिपक्व उसको माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात कर रहा है साथियों, क्वेश्चन नंबर 123 में धारा 37 के अनुसार रचयिता, लेखीवाल और प्रतिग्रहण, इसको क्या माना जाएगा? इसको मूल ऋणी होगा माना जाएगा। तो साथियों यहाँ पे जो भी आपका नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट है, क्योंकि मैंने इसका वन लाइनर सॉल्व कराया नहीं है, इसीलिए मैंने इसका जल्दी जल्दी काफ़ी लोगों की डिमांड आ रही थी, उसी डिमांड को फुलफिल करने के लिए मैंने नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू ही आपके सामने सॉल्व कराया है। अगर मैं इसका वन लाइनर आपको सॉल्व कराया होता तो वन लाइनर में एक एक चीज़ को मैं आपको बताया होता, तो इसीलिए थोड़ा सा इसको करने में डिफिकल्टीज आप लोगों को भी लग रहा होगा और आप लोगों को भी देखने में भी डिफिकल्टीज लग रहा होगा, लेकिन बस आप इसको ऑब्जर्व कर लीजिएगा, इसको प्रॉपरली सुन लीजिएगा। अगर इससे क्वेश्चन आता है तो आप डेफिनेटली करके आएंगे। साथियों फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए धन्यवाद।